नमस्कार, Dainik Shiv Times, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। इस समय हम शालामार हॉस्पिटल में हैं। कुछ देर पहले हमने एक वीडियो अपलोड किया था जहां पर एक माता पिता एलेज कर रहे थे, इल्ज़ाम लगा रहे थे सिस्टर ने कि उन्होंने छोटी बच्ची के साथ अभद्र व्यवहार किया है। अब कहीं ना कहीं हमारा दायित्व बन जाता है कि हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन से भी बात की जाए, क्योंकि दोनों का पक्ष रखना हमारी ड्यूटी है। इस समय गवर्नमेंट या शालामार हॉस्पिटल के सुप्रिंटेंडेंट दारा सिंह सर हमारे पास हैं। सर, एग्जैक्टली हुआ क्या है? वो पेरेंट्स जो है इल्ज़ाम लगा रहे हैं, पहली बार नहीं है, हमेशा शालामार में।
पहले मैं आपका शुक्रिया करता हूं कि आपने हमारा पक्ष रखने का मौका दिया है। मोस्ट ऑफ द टाइम हमें तो कोई सुनता ही नहीं है। ऐसा है कि ये बड़ा अनफॉर्चुनेट इंसिडेंस है। मॉर्निंग में 9:30 बजे हमारे 21 नंबर की वार्ड इंचार्ज है, गुलशन जिसका नाम है, 20 साल उसकी नौकरी है, बहुत ही कॉम्पिटेंट लड़की है। आप आप खुद भी देख सकते हो जाकर, कभी कोई इसकी कंप्लेंट नहीं है, बिहेवियर प्रॉब्लम नहीं है, या होता कोई स्टाफ ट्रबल शूटर है तो हमें पहले ही पता होता, उसको हम इंचार्ज वैसे ही नहीं बनाते। तो ये एक बच्चा वहाँ पर वो उसको ड्रिप लगा रही थी और छोटे बच्चे में कई बार दिक्कत आती है, वेन्स नहीं मिलती हैं, उसमें दिक्कत आती है ड्रिप लगाने के लिए। तो एक बार उसको नहीं लगा, दूसरी बार वो लगा रही थी, तो अटेंडेंट जो है वो बड़ा फ्यूरियस है, वो कहता मेरे बच्चे को टच मत करो, आप नहीं लगा सकते हो। उसने कहा, सिस्टर ने कहा कि अगर मेरे से नहीं लगेगा तो मैं एक्सपर्ट यहाँ पर निकू में जो एक दिन के बच्चे को लगाते हैं मैं वहाँ लगवा दूंगी। तो इसी में इस इतने में ही उसने उसको स्लैप किया है और आप उसको देख सकते हो, वो ईएनटी में एडमिट है, उसको पूरी स्वेलिंग है फेस पे। अब आप स्टाफ को अगर ड्यूटी आवर्स में स्लैप करोगे दैट टू ए लेडी, तो वो कैसे काम चलेगा?
उन्होंने इल्ज़ाम लगाया, बिल्कुल उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि बच्ची को, छोटी सी बच्ची, उसकी टांग को झटका है तभी।
ऐसा देखो, ये वहाँ पर वार्ड अकेले कमरे की तो बात नहीं है, वहाँ पर 35 पेशेंट और है, 200 अटेंडेंट है। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इंडिपेंडेंट जाके इंडिपेंडेंट जाके वहाँ पर अटेंडेंट ने एक उसकी बाजू पकड़ी थी, वो लेडी एजुकेटेड लड़की है, आप उनसे इंडिपेंडेंटली बात कर लीजिए।
जी जी सर, पर ये पहली बार नहीं, आखिर कहाँ कमियां हैं? हमेशा विवादों में रहता, आखिर इस तरह की नौबत आती क्यों है? क्या लगे मैन पावर की कमी है, स्टाफ की कमी है, किस चीज़ की कमी है, ये भी जानना ज़रूरी है। माना कि देखिए हर कोई आता है यहाँ खुशी से नहीं आता और बर्डन आप पर भी है। मोस्टली हमने देखा कि अलग अलग डिस्ट्रिक्ट से लोग भी जहाँ भी हो, या तो गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज की बात करें या शालामार हॉस्पिटल की, जितनी भी अगर गायनी की कोई केसेज है तो सीधा इधर ही होता है। तो आखिर कमियाँ कहाँ, कारण क्या है?
मैम देखो, ऐसा मैं बताऊँ आपको कि ये गवर्नमेंट के हॉस्पिटल हैं, इतनी अच्छी ये फैसिलिटी दे रहे हैं, 22 स्कीमें गवर्नमेंट ने यहाँ रखा है, हर चीज़ यहाँ फ्री है, फाइल से लेकर एक साल के बच्चे का, प्रेग्नेंट लेडीज़ का, हर चीज़ फ्री है। तो मेरा ये रिक्वेस्ट है आपके माध्यम से कि लोगों को भी थोड़ी सहन शक्ति रखनी चाहिए। आप बच्चे का इलाज कराने आए हो और यहाँ एक ग्रीवेंसेस का सिस्टम बना हुआ है, अगर आप उस स्टाफ से सेटिस्फाइड नहीं हो तो उसका सुपीरियर अफसर है, हमारा कंट्रोल रूम 24 आवर होता है, वहाँ सीएमओ होता है, डिप्टी सुपरिटेंडेंट है, सीधा सुपरिटेंडेंट को मिल सकते हो किसी स्टाफ की शिकायत है, ना कि उसको मैन हैंडल करना है।
इसके लिए लोगों की सहन शक्ति बहुत कम हो गई है और वो फॉर ग्रांटेड आपको लेते हैं कि ये पब्लिक सर्वेंट है।
कहीं ना ये ये भी तो नहीं है कि, कि कम्युनिकेशन गैप का भी है ये भी, ये भी एक इशू है।
ये भी ये भी इशू है। इसके लिए भी हम हमने मेथडोलॉजी बनाई है। हम अपने स्टाफ की भी रेगुलर क्लासेस लेते हैं पब्लिक रिलेशन पे कि कौन सी बात कैसे करनी है, किसके साथ डील करना है, क्योंकि जो अस्पताल आएगा वो खुशी से नहीं आता है, वो फ्रस्ट्रेट होके आता है, परेशानी से आता है, क्योंकि उस किसी के पैसे नहीं है, किसी को गाड़ी नहीं है, किसी को अटेंडेंट नहीं है। वो चीज़ें हमने ऑलरेडी इनको अवेयर किया होता है कि अगर वो कुछ बोलता भी है तो आप रिएक्ट नहीं कीजिए, आप अपना काम कीजिए, आपने इधर से रिएक्ट नहीं करना है। और फिर दूसरा इशू था कि हमारे पास स्टाफ की भी थोड़ी शॉर्टेज चल रही है, उसके लिए भी एडमिनिस्ट्रेशन बड़ी प्रोएक्टिव है। अभी हमारे पास 80 नर्सों ने ज्वाइन किया है, वो हमने शॉर्टली वार्डों में डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं ताकि जहां पर एक नर्स है वहां दो दो तीन तीन रहेंगी, लोगों को भी फैसिलिटी मिलेगी। पर इस प्रोसेस में टाइम लगता है, सारी एजेंसियां रिक्रूटमेंट एजेंसियां होती हैं, उनको टाइम लगता है, बट ये ऑलरेडी गवर्नमेंट इसके लिए सेंसिटिव है। पर लोगों से भी अपील है कि अगर आप आए हैं, आप इसको अपना अस्पताल समझिए, इसकी साफ सफाई का भी ध्यान रखिए और स्टाफ से कोऑपरेट करिए। आप टीम के मेंबर हैं, अब मेरा बच्चा बीमार है, हम भी अंडरस्टैंड करते हैं, फ्यूरियस होता है बंदा, लेकिन हम बच्चे का ट्रीटमेंट करने आए हैं ना, हम झगड़ा करेंगे तो जो लोग कर रहे थे वो भी बेचारे डिस्टर्ब हो जाते हैं, तो ये अनफॉर्चुनेट है।
देखिए, ये दोनों साइड से होगा ना, कई बार ऐसा भी शिकायत, हम सबको बात नहीं करें, कई बार ऐसा होता है जो स्टाफ वहाँ पर उनमें से कोई एक ऐसा होता है जो हाइपर हो जाता है या इस तरह से उन्हें रिएक्ट करता है जिससे जो पेशेंट है या अटेंडेंट है उनमें भी गुस्सा, वही कारण जो विवाद का बन जाता है। इसमें दोनों पक्षों को सहनशीलता बरतनी है।
नहीं, दोनों को बरतनी है, लेकिन किसी लिमिट तक है ना। जब आप एक डॉक्टर को थप्पड़ मार दोगे तो वो क्या सहनशीलता बरतेगा, और वो भी लेडी डॉक्टर है, जेंट्स मार रहा है, ये कौन सा कौन सा रूल में ये जस्टिफाइड है?
अब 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 आप Legal course of action जो,
definitely ma'am, definitely ये सारा स्टाफ बाहर आ गया था, हम राउंड पे आए, हमने इनको समझाया है, मैंने एसपी साहब से बात की है, डीएसपी साहब से बात की है, एसएचओ साहब से बात की है, उस लड़की का ट्रीटमेंट चल रहा है, वो एडमिट है, हम कंप्लेंट दे रहे हैं कि एफआईआर लॉन्च कीजिए और आप अपना लीगल कोर्स ऑफ एक्शन लीजिए, हमें इंसाफ मिलना चाहिए, ऐसे इंसिडेंट्स दोबारा नहीं होने चाहिए।
जी बिल्कुल। चलिए हम उस सिस्टर से भी बात करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि हमारा काम है दोनों पक्ष को रखना, चाहे बात कोई भी हो, पर मोस्टली ये ज़रूर कहेंगे इट्स वेरी अनफॉर्चुनेट, ऐसा नहीं होना चाहिए। कहीं ना कहीं बहुत सवाल उठ जाते हैं, चाहे पेशेंट्स की बात करें या यहाँ के स्टाफ की बात करें। पर अगर बात करें सुप्रिटेंडेंट सर की, तो काफ़ी समय हम भी यहाँ पर आते हैं कवरेज करने के लिए और काफ़ी सुधार भी हुआ। हम सबको नहीं कहते, पर कहीं ना कहीं जो वर्क लोड है वो भी कहीं ना कहीं गुस्से का कारण बन जाता है। यहाँ वो लोग जो यहाँ पर परेशानी के आलम आते हैं, जिस तरह से वो चाहते हैं उस तरह की उन्हें एकदम से यानी फैसिलिटी, ये ज़रूर कहेंगे कि कहीं ना कहीं टेंशन नहीं मिलती, उसका भी एक कारण है। पर दोनों को मिलकर आप काम करना, क्योंकि ये गवर्नमेंट हॉस्पिटल है, सरकार ने आप लोगों के लिए सुविधाएं दी है, पर कहीं ना कहीं एक चीज़ ज़रूर है, कम्युनिकेशन गैप की कमी। दारा सिंह सर ने कहा कि उम्मीद करते हैं आगे आने वाले समय में इस तरह का कोई भी इंसिडेंट ना हो जो चर्चा का विषय बने। फिलहाल अपने देखते हैं कि सिस्टर क्या कहती, वो भी आपके समक्ष हम रखते हैं।
कुछ देर पहले हमने वीडियो अपलोड किया था कि एक परिवार जो एक बच्ची के माता पिता तो वो इल्ज़ाम लगा रहे थे एक सिस्टर पर कि उन्होंने उनकी बच्ची के साथ अभद्र व्यवहार किया। पर अब उस सिस्टर का वर्जन भी आप तक रखना हमारी कहने की ड्यूटी। इस समय शबनम जी हमारे साथ और इस समय इनका भी ट्रीटमेंट चल रहा है। इन्हें देखिए ड्रिप भी लगी हुई है। शबनम जी, आखिर क्या हुआ था, पूरी बात बताइए।
मैम, बात ये हुई थी कि वार्ड में बहुत रश था, वार्ड के बच्चे इंजेक्शन लगा रहे थे और मैं रश पड़ रहा था, उसकी वजह से मैं अपना काम इंचार्ज का छोड़ के रिटर्न काम में सैंपल निकाल के पेशेंट सफ़र ना हो।
ये कौन सी वार्ड की बात है?
वार्ड 21 नहीं, नहीं, पीडियाट्रिक वार्ड है यूनिट।
21, निको वार्ड जो है? ओके, बच्चों की।
जब मैं उनको मैम मेडिकेट लगा रही थी, मेडिकेट लगाते ब्लड आता है तो पता चलता है कि पेशेंट्स का मेडिकेट वेन में लगा है। उसने बोला कि मेरे बच्चे को ब्लड क्यों है? मैंने कहा भैया ब्लड आता है वेन में, जब मेडिकेट जाता है तो ब्लड आता है तभी पता चलता है कि मेडिकेट जो है वो वेन में गया है। बोलता है कि छोड़ दे मेरे बच्चे को, छोड़ दे मेरे बच्चे को। मुझे बोलना है कितने मेरे बच्चे को छोड़ दे, छोड़ दे मेरे बच्चे को।
आराम, आराम से बोलिए।
मैंने कहा भैया बात आराम से करो, देखो हम इधर आपके लिए बैठे हैं, बात आराम से करो। मैम जैसे ये बात हुई तो औरत बोलती तू कौन होती है मेरे हस्बैंड, एक थप्पड़ दूसरा थप्पड़, मैम हम थप्पड़ खाने आते हैं। अगर हम अपना परिवार छोड़ के आते हैं, हमारे लिए यही बच्चे होते हैं। अगर हम इनके साथ गलत करेंगे तो नेचुरली हमारे बच्चों के साथ होगा।
पर थप्पड़ मारना सही नहीं है, क्योंकि अगर कोई शिकायत थी आप कंप्लेन करवा सकते थे पुलिस स्टेशन में।
मैं वही बात तो है ना, कंप्लेन करते फिर उस चीज़ का निकलता हल। मैं एज वुमेन मुझे भी ये चीज़ अच्छी नहीं लगती कि मैं आज सोशल मीडिया पे।
बिल्कुल। उसके बाद मैम, उसके बाद फिर?
उसके बाद मैम उस लेडीज़ ने कोई वीडियो शीडियो बनाई, मुझे तो, मैं तो उसके बच्चे को तब भी पकड़ रही थी कि बच्चा उसका ब्लीड ना करे, वो मेरी वीडियो बनाई जा रही थी।
चलिए, प्रेस करो। चलिए, इस समय डॉक्टर रणंजय दुबे हमारे साथ जो एग्जैक्टली वहाँ पर उस समय थे, पर ये ज़रूर हम ये भी इनसे जानना चाहिए कि ये ना लोगों को ये ना लगे कि ये भी अपने स्टाफ का ही उस समय साथ दे रहे हैं, पर जो बात थी हमने आपको सामने बताई। पर डॉक्टर साहब से भी जानेंगे। डॉक्टर साहब, आप वहीं पे थे उस समय?
हाँ हाँ, वो कल एक्चुअली पेशेंट आया था और डाइसेंट्री करके था, हमारे एक डॉक्टर का नोन पेशेंट था, तो नीचे एडमिट हुआ था वो पेशेंट, उसके अटेंडेंट थे, बच्चा आया था, उसको ब्लड इन स्टूल्स थे, लेमैन में डाइसेंट्री होते ब्लड इन स्टूल, पतली पोटियाँ और उसके साथ खून था। पैनिक था पेशेंट, फ्रस्ट्रेट था पेशेंट, डरा हुआ था, वो ऑब्वियसली डरेगा, बच्चा बीमार है किसी का। सौ सौ बारी हमें उसने पूछा, हमने सौ बारी जवाब दिया, दो सौ बारी पूछा, दो सौ बारी दिया। नीचे हमने अब सुबह, अभी कल हमने उसको एंटीबायोटिक्स वगैरह स्टार्ट की, लूज स्टूल्स के सेटल हो गए। अगले दिन ही हमने उसको शिफ्ट करना है राउंड एटीन वार्ड से ट्वेंटी वन, एटीन है हमारी इमरजेंसी, वहाँ मेरी ड्यूटी थी कल, और वो ट्वेंटी वन वार्ड में हमने भेजा जहाँ पे सिस्टर जी मौजूद थी, सिस्टर जी मौजूद थी जहाँ पे। अब उसको एंटीबायोटिक उन्होंने ऊपर, क्योंकि हमने एंटीबायोटिक का कोर्स तो देना है five days, one day course कल चल चुका है, आज भी और लगना था। तो क्या होता है, कैनुला की स्वेलिंग होगी होगी कैनुला आउट था। सिस्टर जी तो बेचारी अच्छा कि कैनुला चेंज कर रही, नहीं तो उसी कैनुला में लगा देते तो एंटीबायोटिक कहीं और चले जाता, स्किन में चले जाता, वेन की जगह स्किन में चले जाता, स्वेलिंग होती। उन्होंने कैनुला निकाल के उसके कैनुला को फिट करने के नया चेंज किया। अब बच्चे की वेन्स होती हैं, अब ये सिंपल बात है, फ्रिजाइल होती है, बड़ी सॉफ्ट वेन होती है। बड़ों की वेन देखिए दिख रही है आपकी, सबकी दिखती है, बच्चे की दिखती नहीं है।
आप सौ प्रिक भी कभी कभी मारने पड़ते हैं, सौ प्रिक भी कभी कभी मारने पड़ते हैं, ऐसे नहीं कि एक प्रिक मारा दूसरा प्रिक, इसमें कोई पैनिक वाली बात नहीं है। ब्लड आ जाता है, वो उन पेरेंट्स को पैनिक हो गए, पैनिक हो गए, फ्रस्ट्रेट हो गए, यार आप बोल दो, थप्पड़ मारने वाली कौन सी बात है? आप असॉल्ट कर, कंप्लेन करो, ठीक है।
कंप्लेन कर सकते हैं।
आपको लगता है दो डबल प्रिक हुआ, थ्री, वैसे उसका जस्टिफिकेशन है, नहीं लगती। एज ए डॉक्टर मैं बोल रहा हूँ, ट्रूथ कोई फैक्ट वाली बात है। आप वेन्स नहीं दिखती, नहीं दिखेगी वेन दिखेगी, आप यहाँ पे ही लगता है।
किसी को भी कई बार नहीं दिखती,
आप किसी बाहर जाके प्राइवेट एम्स में चले जाओ, वहाँ चले जाओ, एक प्रिक में लगा के दे दिया, आप नहीं लगता है, नहीं लगता है, नहीं लगता, दूसरी प्रिक में लग गया, ठीक है, ब्लड निकल गया, उनको पैनिक हो गया, मेरे बच्चे का ब्लड निकल गया, सिस्टर जी ने बोला कि फिर वो बोलते हैं हम नीचे ले जाते हैं, थोड़ी सी अगर ऊंचा ऊंच नीच हो गई, बात हो गई, आप थप्पड़ मारने वाला क्या होता है?
नहीं कई बार नहीं लगती, हमें भी कई बार बिल्कुल।
एक मेल फीमेल को थप्पड़ मार रहा है, वहाँ पे आप जस्टिफाई नहीं होता है कुछ। बच्चा किसी का बीमार है, आप लड़ने थोड़ी आए हैं, बच्चे की ट्रीटमेंट ले रहे हैं, ठीक है, पेशेंट की ट्रीटमेंट हमने की, वो की, सिस्टर भी अपना काम कर रही थी, कैनुला लगा देती उसी में, इंजेक्शन नहीं लगाती, दूसरा कैनुला क्या होता, उसी कैनुला में वो स्किन में पंक्चर हो जाती, स्किन स्वेलिंग हो जाती, फिर स्किन की प्रॉब्लम हो जाती। तो बेसिकली वो पॉइंट था, बस थप्पड़ मारना जस्टिफाई नहीं है, उसको पूरी लॉ को इसके हिसाब से लेना चाहिए। ये कोई नहीं, काम करते हैं, सारे करते हैं, यहाँ जो भी ये देखो हालत देखो, कल ड्यूटी है, पसीना सब करते हैं, वो भी काम कर रही हैं, सारे काम कर रहे हैं, ये नहीं है जस्टिफाई नहीं है कि थप्पड़ मारना इज़ नॉट अ जस्टिफाई, चाहे प्रिक दूसरी बारी लगे पर लगता है, थप्पड़ मारना जस्टिफाई नहीं है। She he should say sorry to, अगर अपॉलोजी मांगता है तो सिस्टर हमारी इतनी है कि वो सॉरी भी बोल देंगे, पर उनको अपना ये बात नहीं बढ़ानी चाहिए, यहाँ पे आके उनको सॉरी बोलनी चाहिए, एक हाथ नहीं उठाना, निशान पड़ा हुआ है पूरे मुंह पे, ये मजाक है जो थप्पड़ मार देंगे किसी को भी, बिल्कुल गलत बात है।
इस समय एक सर हमारे साथ है वार्ड नंबर 21 में, जहां ये पूरी घटना हुई थी कि जिस तरह से एक परिवार ने, माता पिता ने इल्ज़ाम लगाया, उसके बाद जो सिस्टर थी उन पर हाथ उठाया गया। हम वहां पर नहीं थे क्योंकि हमने डॉक्टर्स का वर्जन लिया, सिस्टर का लिया, पर कहीं ना कहीं ज़रूरी होता जो वहाँ पर लोग हैं, पेशेंट या अटेंडेंट के साथ हैं, उनका क्या क्या देखा उन्होंने। सर क्या नाम है आपका?
हरपाल सिंह।
हरपाल जी, आपने क्या देखा यहाँ पर पूरी घटना जो हुई?
देखो उनकी वो तो क्या बात हुई उसको तो हमें पता नहीं, हम तो अपने पेशेंट के पास बैठे हुए थे। जब उनकी मार धाड़ हुई उसके बाद पता चल गया उन्होंने लड़के ने थोड़ा उस मैडम को जब थप्पड़ लगाया उसने।
मारधाड़ पता किसमें हुई? जो थप्पड़ लगाया कि उन्होंने जो आए हुए थे बच्चे के साथ, आपके सामने थप्पड़ लगाया?
हाँ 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 बच्चे के साथ। हाँ वो देखा हमने, वो जब थप्पड़ लगाया तो वो देखा, बाकी उनकी क्या बात हुई उनसे कि वो ये नहीं उसके
इस तरह की घटना होना अस्पताल के अंदर क्या सही है, क्या बताएं?
नहीं, वो तो भी उनको मैडम को मालूम होगा उसने क्या किया हुआ है।
जो जो मैडम यहाँ पर जिनके साथ हुआ, क्या उनका रवैया कैसा है पेश, यहाँ पे पेशेंट के साथ किस तरह का काम कर?
जहाँ नहीं नहीं, हम तो रात हम तो रात को आए इधर, सुबह ही उनके देखा, हमें तो ठीक ही लगा, ऐसी बात नहीं।
तो ये ये थप्पड़ उन्हें मारा गया,
हाँ थप्पड़ मारा गया ये तो देखा। अभी उनकी बात क्या हुई है वो नहीं पता है।
क्या हुई वो आपको नहीं पता है। मैम आप भी यहाँ पे थी, ये 21 वार्ड नंबर है, आप आप क्या किसी आ, कोई पेशेंट है आपका?
हाँ जी, इधर ही। जी जी। हाँ जी हाँ, मेरा पेशेंट है, वो बीमार है, बीमार है, छोटा बच्चा है, बेबी है, तो उसको उसके साथ मैं आई हूँ यहाँ पे।
क्या हुआ जी, क्या हुआ था?
तो मैं सामने इधर ही थी, तो मतलब कि मैम आए, अटेंडेंट आया, अटेंडेंट बदतमीज़ी करने लगा शुरू से ही मैडम के साथ जब आया था। तो मैम ने बोला कोई बात नहीं, इधर ही बेड देते हैं आपको, आराम से बैठो। वो नहीं माने, कहते, फिर दोबारा आए, बोलते कि इनकी ड्रिप निकल गई है। मैम ने बोला कोई बात नहीं, लगाते हैं, तो पहले बेड पे बैठो आराम से, फिर हम आते हैं और आपको लगा देते हैं, कोई बात नहीं। फिर आए, फिर मैम ने, मैम लगाने लगे मेडिकेट उनको, तो मैडम लगा रहे थे, आराम से लगा रहे थे, वेन बन गई थी, तो हिल गया थोड़ा सा हो गया। तो फिर उसके बाद वो बोलने लगा, बोलने लगा कि मैम हम अठारह नंबर जाते हैं नीचे इमरजेंसी, वहाँ से लगवा देते हैं। तो फिर मैम ने बोला कोई बात नहीं, हम लगा रहे हैं तो लगा देते हैं, इधर भी तो हम लगाने के लिए बैठे हैं, तो मैम ड्यूटी करने आए हैं, तो फिर ये थोड़ी होता है कि अगर इमरजेंसी से अगर आ रहे हैं तो वहीं से लगा के आना चाहिए था उन्होंने। फिर मैम मैम लगा रहे थे, आराम से लगा रहे थे, वो हिल गया बच्चा, थोड़ा रोने लगा। तो फिर उसके बाद उन्होंने बदतमीजी शुरू कर दी मैडम के साथ। मैम तो आराम से लगाए, मैम मैम की कोई गलती नहीं है, उनकी अटेंडेंट की है, वो बदतमीजी से मैडम के साथ पेश आ रहे थे।
पर इस तरह से हाथ उठाना वो समाज भी एक्सेप्टेबल नहीं कर रहा, गैर कानूनी भी कहेगा। अगर आपको किसी भी पेशेंट को, चाहे वो महिला हो पुरुष हो, अगर यहाँ के स्टाफ से आपको शिकायत है, आप यहाँ के सुप्रिटेंडेंट्स के पास जा सकते हैं, आप जाकर सीनियर्स के साथ शिकायत करते हैं या पास में ही चौकी है वहाँ पर जाकर शिकायत करते हैं। पर इस तरह से हाथापाई पर बात हुए, वेरी अनफॉर्चुनेट, ये ज़रूर कहेंगे बदकिस्मती की बात है कि ऐसा इन फ्यूचर नहीं होना चाहिए। हमने जो सुप्रिटेंडेंट है उनसे भी बात की, उनका वर्जन भी आपने आ, सुना देंगे कि उन्होंने क्या कहना, पर ऐसी चीज़ें नहीं होनी चाहिए। सहनशीलता, चाहे वो पेशेंट हो, चाहे वो डॉक्टर हो, चाहे वो स्टाफ नर्स हो, ये लोग भी आप लोगों के लिए यहाँ पर हैं। पर कहीं ना कहीं इस तरह से हाथ उठाना वाकई निंदनीय, ऐसा नहीं होना चाहिए। हम उम्मीद करते हैं आने वाले समय में ऐसी चीज़ें नहीं होगी। पर सुप्रिटेंडेंट साहब की जो वर्जन, उन्होंने कहा कि लीगल कोर्स ऑफ एक्शन को ऑप्ट करेंगे। चलिए देखते हैं आगे क्या होता, पर ऐसा ज़रूर उम्मीद करते हैं कि आने वाले समय में ऐसा ना हो। यहाँ के स्टाफ को, यहाँ के डॉक्टर्स को और पेशेंट्स को भी आपस में सहनशीलता रख के ही या कोऑपरेशन के साथ यहाँ पर आना है और यहाँ पर अपना इलाज करवाना है और उन्हें भी पेशेंट को बड़े प्यार से डील करना होगा। चलिए देखते हैं आने वाला समय क्या बताता है। अपने कमेंट, अपने सुझाव हमें ज़रूर दीजिए, इस वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिए। जुड़े रहिए ऐसे हमारे साथ अगले अपडेट के लिए।